हेलो फ्रेंड्स, आज हम करने जा रहे हैं एक बहुत ही इंपोर्टेंट कंसेट नंबर सिस्टम का हाउ टू फाइंड डिजिट एट यूनिट्स प्लेस कम्टिटिव एक्जाम्स में अक्सर ऐसे क्वेश्चन आते हैं तो सबसे पहले मैं आपको बता रहा हूँ आज के इस वीडियो में किस तरह के क्वेश्चन हम कवर करेंगे मैं कुछ क्वेश्चन बोर्ड पर लिख रहा हूँ जैसे की 256 पावर 299 या 315 पावर 1079 या 4089 पावर 218 अक्सर कम्टिटिव एक्जाम्स में ऐसे क्वेश्चन आते हैं जिसमें पावर बड़ी दे रखी होगी और हमसे पूछा जाएगा कि बताइए इसको सॉल कर रहे पर यूनिट्स प्लेस पर कौन सी वैल्यू आती है यूनिट्स प्लेस कौन सी होती है जैसे 279 है तो यह सबसे पहले 2-3 seconds में ही हम बता पाएंगे कि units place क्या होती है तो चलिए rule 1 पे चलते हैं rule 1 देखिए rule 1 है 0, 1, 5 और 6 के लिए अब इसका मतलब बताते हैं कि इसका मतलब क्या है माल लिजे हमारे पास कुछ ऐसा question आ जाता है कि 656 की power 578 है इसकी solve करने के बाद units place क्या होगी वो निकालिए तो rule 0, 1, 5, 6 का मतलब क्या है कि यानि कि ये bracket के अंदर देखिए जैसे 656 है मुझे bracket के अंदर वाली units place को चेक करना है सबसे पहले bracket के अंदर units place मेरे पास यहाँ पर 6 है तो इन 4 में से 6 मेरे पास यहाँ पर आ रहा है मैं एक एक question सभी का पहले यहाँ पर लिख रहा हूँ फिर उसका rule आपको बताते हैं मानले जी एक question दूसरा लिख रहा हूँ यहाँ पर 315 की power 1079 है और एक question हम लेते हैं मानले जी ए 1021 और इसकी power 2073 और एक question ले लेते हैं 220 की power 110 देखे चारों केसिस कवर कर रहे हैं यूनिट्स प्लेस 6 है यहाँ पर यूनिट्स प्लेस 1 भी आ गई यूनिट्स प्लेस पे 5 भी आ गई और यूनिट्स प्लेस पे 0 भी आ गई तो सबसे पहले तो ये क्लियर होना चाहिए rule 1 किसके लिए है bracket के अंदर जो value है उसके यूनिट्स प्लेस मेरे पास अगर इन चारों में से कोई भी आ जाए बड़ा असान सा rule है अगर इन चारों में से कोई भी value यूनिट्स प्लेस पे आ जाती है तो power जितनी मर्जी हो कोई फरक नहीं पड़ता यहाँ पर 578, 2073, 110, 1079 कुछ मर्जी आ जाए जो यूनिट्स प्लेस पे है वही उसका अंसर होगा यानि कि इस question का अंसर होगा 6 इसका अंसर होगा 1 इसका अंसर होगा 0 और इसका अंसर होगा 5 यानि कि मुझे 656 की power 578 पूरा solve करने की जरूरत ही नहीं है अगर यूनिट्स प्लेस यहाँ पे 6 है तो यानि कि इसको solve करके जो भी answer आएगा उसकी यूनिट्स प्लेस भी क्या होगी 6 होगी यहाँ पे पीछे 1 है तो इसका answer 1 होगा इसके पीछे 5 है तो answer 5 होगा 0 है तो answer 0 होगा तो rule 1 बिलकुल असान है अगर मेरे given question में यूनिट्स प्लेस 0,1,5,6 है तो solve करने के बाद power जो मरजी हो solve करने के बाद value same ही रहेगी तो यह हमारा rule 1 बिलकुल असान था I hope आपको समझ आ गया होगा कि 0,1,5,6 के answer same ही रहते हैं rule 2 पे चलते है rule 2 देखिए rule 2 है जब यूनिट्स प्लेस पर 2,4 और 8 हो यानि कि मैं कुछ questions पहले ही लिख देता हूँ जिससे आपको question clear हो जाए पहले जैसे कि मान लिजी हमारा 32 की power 32 हो या समझ लिजी 474 की power कुछ आ जाए let's suppose 474 की power 52 है या मान लिजी कोई ऐसा question 828 की power 56 लगा लिजी अब मैंने क्या किया क्योंकि हम case कर रहे है 2,4 और 8 का तो यह देखिए यहाँ पर units place पे 2 है units place पे 4 है units place पे 8 है तो तीनों के ही हमने एक-एक case ले लिया तो यहाँ पर rule क्या है rule देखना है ध्यान से हमें अगर 2,4 और 8 में से कुछ भी आ जाए तो सबसे पहले तो power चेक करनी है और power के लिए क्या चेक करना है power को हमने divide करना है किस से? 4 से यह note कर लिजीए divide किस से करना है 4 से divide करना है और power अगर 4 से divisible है divide अगर हो जाती है पर बिल्कुल divide होता है और 56 भी 4 के टेबल पर divide होता है अगर यह powers 4 से divide होती है तो answer क्या आएगा 6 आएगा तो बिल्कुल यह ध्यान रखना है कोई मुश्किल काम नहीं है अगर मेरे पास units place पर 2,4 और 8 है तो बस उनकी powers को 4 से divide करिए और अगर divide हो जाता है if divisible अगर power divide हो जाती है यानि कि यह जैसे तीनों हो रही है तो answer क्या आएगा 6 आएगा यानि कि इन तीनों का ही answer यानि कि digit at units place इनको solve करने पर जो भी इनका answer बनता है units place पर value क्या आएगी 6 आएगी तो case 1 तो था जब powers divide हो जाती है तो answer क्या होगा तो यह याद रख लेना है answer क्या होगा 6 होगा तो दूसरा case क्या हो सकता है जब यह 4 से divide ना होता हो तो चलिए जब 4 से divide नहीं होता अब वो example करते है चलिए अब कुछ examples देखिए जिनमे units place पर तो 2, 4 और 8 है same लेकिन इनकी powers 4 से divide नहीं होती देखिए हमने करना क्या है इसमें भी मुझे 38 जो power divide तो 4 से ही करना है लेकिन आप देखिए 4 के table पे 36 आता है तो यहाँ पर remainder क्या बचेगा remainder निकाले ना है यहाँ पर remainder बचेगा 2 यहाँ पर देख लेते हैं जैसे 53 को 4 से divide करेंगे तो 4 के table में 52 तो आजाता है तो यहाँ पर remainder बचेगा 1 और इदर 102 को अगर 4 से divide करेंगे तो 4 के table में 100 आता है remainder क्या बचेगा 2 हामें सबसे پहला case क्या करना है सबसे पहला step क्या करना है power को divide तो करना है क्योंकि यह divide नहीं होती है पता है तो remainder निकाले न जैसे remainder यहां पर तो आया case remainder यहां पर बनomyerson यहां पर टू जब सबके remainder निकाल लिए इसके बाद क्या करना Units Place देखे यहां पर क्या है है यहां पर न्यूनित प्लेस लिखो जो वहाँ पर है और जो remainder है उसको इसकी पावर बना दो यहां पर unit space क्या है 4 और remainder क्या है 1 तो वो इसकी power बना देते हैं और इधर 102 को 4 से divide करके remainder 2 आया था लेकिन unit space पर 8 है 8 की power यह remainder कर देना है यह अगला step समझ आया होगा यह वाला 2 यहां लिखा remainder को उपर लिख दिया यह 4 लिखा remainder को उपर 8 लिखा remainder को उपर अब 2 का square क्या होता है 4 4 power 1 4 और 8 का square 64 अब देखी जहां पर तो single digit answer है तो बस यही units place की value होगी 4 ही इसका answer होगा दोनों का और यहां पर 64 है तो यह पीछे वाली value units place वाली तो इसका answer भी क्या होगा 4 होगा तो यह तरीका समझ आना चाहिए कि अगर तो यह सीधा सीधा divide हो जाता है 4 के table पे फिर तो ठीक है फिर तो answer 6 होगा अगर नहीं होता तो पहले remainder निकालो remainder को power की form में लिखना है units place को अंदर bracket में लिखना है उसको solve करना है जो उसकी units place final answer की होगी वही इसका answer होगा बैचास यहां तीनों में 4 आ रहा है तो 4 answer है तो आई होप rule 2 आपको समझ आया होगा अब चलते हैं rule 3 की तरफ rule 3 देखिए rule 3 है 3 and 7 के लिए 3 and 7 मतलब जब हारे question में units place पर 3 और 7 में से कोई एक value हो जैसे की मान लिजे 223 की power मान लेते हैं 102 या फिर 227 की power 100 मेरे पास ये दो cases है मान लिजे एक बार अब देखिए सबसे पहले हमें इसमें क्या करना है चेक हमें powers ही करनी है और यही चेक करना है कि वो 4 से divide होता है के नहीं अब देखिए जैसे ये वाला case है चेक क्या करना है मैं यहाँ पे लिख भी देता हूं आपको चेक करना है कि वो divisible है कि नहीं किस के साथ 4 के साथ जैसे यहाँ पर 100 है राइट 104 से divide होता है बिल्कुल divide होता है जब 104 से divide हो रहा है यानि कि जब power जो है वो divisible है तो इसका answer क्या होगा, answer होगा 1 जैसे पिछले में जब हमने 2, 4 और 8 के लिए किया था तो उसमें 6 fix answer था divisible होने पर तो यहाँ पर अगर divide होता है तो answer fix क्या है, 1 है माले जीए हमारे पास ये question आ जाए 43 की power 52, right अब 52, 4 से divide होता है ना, बिल्कुल divide होता है तो इसका answer fix है, क्या होगा, units place पर 1 होगा उधर था 6 और यहाँ पर क्या है 1 चेक हमें powers करनी है और depend करता है units place पर value क्या है जैसे यहाँ पर 7 और 3 अगर units place पर है तो मतलब answer 1 होगा, units place पर 2, 4 या 8 होता तो answer क्या होता, 6 होता अब देखिए यहाँ पर, अब इधर power मैंने leave 1, 0, 2 अब 1, 0, 2 तो 4 से divide नहीं होता 1, 0, 2 divide नहीं होता जब मैं 1, 0, 2 को 4 से divide करूँगा तो मेरे पास remainder क्या बचेगा remainder बचेगा 2 जैसे पिछले में किया था हमने remainder 2 निकाल लिया तो यह पीछे वाली value 3 देख लिजिए और बस 3 की power यह remainder कर देना है यानि कि 9 तो units place पर क्या आएगा 9 आएगा, right तो चलिए एक example और करते हैं इसी तरह की अब जैसे यह question देख लिजिए 267 power 44 267 power 45 अब यह देखिए 44, 4 से divide होता है बिल्कुल होता है, right अगर यह divide होता है तो इसका answer क्या होगा 1 होगा units place पर और यह 45 को अगर मैं power को 4 से divide करता हूँ तो पूरा divide नहीं होता remainder क्या बचता है 1 remainder बचता है, right अगर remainder 1 बचता है तो मुझे यह units place उठानी है 7 और इसका power क्या कर दिने है जो remainder आया उसकी power में लगा देना है तो यहां units place पर answer क्या आएगा 7 आएगा I hope आपको पहले 3 rules clear हो गए होंगे last rule पे चलते हैं 9 के लिए आज का last rule 9 value के लिए rule number 4 बहुत ही आसान है बड़े ध्यान से देखना है माल लीजिए मेरे पास है 29 power 13 देखिए units place पर क्या आ रहा है 9 आ रहा है या समझ लीजिए माल लीजिए 99 power 57 या फिर 109 power 53 राइट कुछ values मैंने यहां पे ली कुछ मैं और भी ले रहा हूं फिर compare करेंगे 39 power 34 179 power 2064 और एक value और ले लेते है 39 power 57 ले ले 139 ले लेते है उपर 39 आया यहां पर 139 ले लेते है और यह 57 की बजाए हम यहां पर लेते हैं चलो 57 की बजाए हम ले लेते हैं 58 ले लेते हैं इधर गोर से देखो इधर हमने सारी ओड़ पावर्ज ली और इधर हमने पावर्ज क्या ली इवन ली रूल बड़ा असान है सब में यूनिट्स प्लेस पर देखिए 9 आ रहा है पावर्ज ओड पावर इवन रूल ही बस इतना सा है कि अगर तो पावर ओड है ये बड़े ध्यान से देखिएगा अगर पावर ओड है तो इन सब के यूनिट्स प्लेस पर अंसर क्या आएगा 9 आएगा बिल्कुल इजली चेक हो जाता है और अगर पावर इवन है तो बस सब के यूनिट्स प्लेस पर पर ऑनसर क्या होगा one होगा तो बहुत आसन एक बार रिपीट कर देता हूँ अगर पावर ओर्ड है तो और अगर अगर फॉय चाहे जितनी मर्जी बड़ी हो तो देखा आपने हमने चार रूल किये और covered और अजarden में में ऐसे क्यूशन आ जाते और बड़ी असानी से just question को देखते ही अगर आपको यह rule याद है तो आप बता सकते हैं कि units place पर कौन सी value आती है I hope आपको सारा समझ आया होगा हमारे videos को like और share जरूर करते रहें Thank you so much